Hello friends, colourful threads में आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही बड़े साइज़ का travel bag बनाएंगे। इसके लिए जो मैंने कपड़ा लिया है उसकी ऊंचाई 22 इंच है, 22 इंच है और इसकी चौड़ाई 29 इंच मैंने ली है। ऐसे दो पीस हमें लेने हैं 22 बाई 29 के। इस bag में मैं बोरी का यूज कर रही हूँ। चावल आटे की पुरानी बोरी आप ले सकते हैं। नीचे मैंने एक पुराना कपड़ा रखा है, बीच में बोरी और सबसे ऊपर मेन फैब्रिक को रखकर इसके ऊपर मैंने सिलाई कर ली है और साइड से जो भी एक्स्ट्रा था उसकी कटिंग कर ली है। आप चाहे तो बोरी की जगह फोम सीट का भी यूज़ कर सकते हैं। ये 29 इंच वाली साइड है, इसमें हमें ज़िप लगाना है। ज़िप लगाने से पहले मैं इसमें पाइपिंग लगाऊंगी। पाइपिंग लगाने के लिए दो इंच चौड़ा मैंने कपड़ा लिया है। इस पाइपिंग को हम पीछे साइड से लगाएंगे। पीछे की तरफ कपड़े की स्ट्रिप को रखेंगे और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। आप चाहे तो बिना पाइपिंग के भी सीधे ज़िप लगा सकते हैं। एक साइड से मैंने सिलाई लगा ली है। अब दूसरे साइड इसे पलट लेंगे और इसके ऊपर भी लंबाई में सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए 29 इंच वाली जो लंबाई वाली साइड थी उसमें मैंने पाइपिंग लगाई है। अब 29 इंच की मैंने ज़िप ली है। ज़िप को हम खोल लेंगे। एक साइड को हमें अभी स्टिच करना है। इस तरह से नीचे रखेंगे और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। ज़िप को हम सीधा रखेंगे, इसके ऊपर पाइपिंग को रखेंगे और अब इसमें लंबाई में सिलाई लगा लेंगे। दोनों साइड हमें ज़िप का एक एक पार्ट लगा लेना है। ये काफ़ी बड़े साइज़ का travel bag है, इसलिए मैंने इसे दो पार्ट करके बनाया है, दो कपड़े के पीस से बनाया है। अब इसमें मैंने रनर डाल लिया है। देखिए रनर मैंने डाल लिया है। अब क्या करना है, इस तरह से हमें इसे बराबर करके मिला लेना है और नीचे हमें सिलाई लगानी नहीं, जो बॉटम का पार्ट है उसमें सिलाई लगा लेंगे। अब इसे सीधा करेंगे। इसे सीधा करने के बाद जो नीचे वाली सिलाई है उसके ठीक ऊपर हम ज़िप को रखेंगे। देखिए जो नीचे वाली सिलाई है उसके ठीक ऊपर हमें ज़िप को रखना है। अच्छी तरह से बराबर कर लेंगे। अब ये मैंने एक कार्डबोर्ड लिया है फाइव बाई फाइव इंच का। इसी की हेल्प से हम चार कॉर्नर बनाएंगे। चारों कॉर्नर पर एक एक बॉक्स बनाएंगे।
ये फाइव बाई फाइव का है। पाँच इंच लंबाई और पाँच इंच चौड़ाई हमें लेनी है। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। चारों कोनों की इसी तरीके से कटिंग कर लेंगे। इस travel bag को बनाना बहुत आसान है। आप चाहे तो इसको organizer के रूप में भी यूज कर सकते हैं। इसमें कपड़े वगैरह या ब्लैंकेट को स्टोर करके रख सकते हैं। ये चार पीस जो हमारे कटिंग के बाद निकले हैं उसे हम पॉकेट बनाएंगे, इसे वेस्ट नहीं करेंगे। अब कटिंग हो गई है। अब इसे हमें खोल लेना है। जो रनर हमने डाला था उसे खोल लेंगे। अब यहाँ पर हमें देख लेना है कि कितनी बड़ी हमें पॉकेट चाहिए, तो इसमें तीन पीस हम लगाकर पॉकेट बनाएंगे। दो पीस को पहले एक साथ हम रखेंगे, इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। अब इस तरह से पलट के इसके ऊपर भी किनारे किनारे प्रेस स्टिच लगा लेंगे। तीनों पीस को मैंने सिल लिया है। अगर ये साइज़ ज़्यादा बड़ा लगेगा तो इसमें से हम कटिंग कर लेंगे। देखिए लंबाई में इसको हम पॉकेट लगाएंगे। ये लगभग तेरह इंच है, तो इसकी साइड से मैं थोड़ी सी कटिंग कर लूँगी। नीचे इसकी लंबाई ठीक है तो इसको रहने देंगे। अब इसमें हमें ज़िप लगानी है। यहाँ से ज़िप को रखकर मैंने स्टिच कर लिया है और ज़िप के ऊपर भी किनारे किनारे हमें प्रेस स्टिच लगा लेनी है। अब ज़िप के ऊपर भाग में हम कपड़े की एक स्ट्रिप को इस तरह से फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे और इसे हम ज़िप के ऊपर में लगाएंगे। और साइड से जो भी एक्स्ट्रा होगा उसकी हम कटिंग कर लेंगे। अब bag के बेल्ट बनाने के लिए, स्ट्रैप बनाने के लिए मैंने 46 इंच लंबा कपड़ा लिया है। कपड़े की चौड़ाई चार इंच है। दोनों साइड से फोल्ड करके इसकी दोनों किनारों पर हमें सिलाई लगा लेनी है। दोनों किनारों पर सिलाई करके बेल्ट बना लेंगे। ऐसी दो बेल्ट हमें बनानी है। दोनों बेल्ट मैंने बना ली है।
अब जहाँ पे हमने कपड़े को कट किया है, वहीं पर हमें उसी के अंदर हमें इस पॉकेट को लगाना है। जहाँ तक हमने बॉक्स की कटिंग की है, उसके ऊपर पॉकेट नहीं आनी चाहिए। तो दोनों साइड से मैंने चार चार इंच छोड़ते हुए पॉकेट को सेंटर में रखा है और बेल्ट को नीचे से हम थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और पॉकेट में भी जो एक्स्ट्रा है उसे फोल्ड कर लेंगे। यहाँ से इसके ऊपर हम बेल्ट को रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से रखकर यहाँ तक, जहाँ तक पॉकेट है वहीं तक हमें सिलाई लगा लेनी है। दो तीन बार अच्छी तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ से लेकर नीचे तक हमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली और दूसरी साइड मैंने पॉकेट नहीं लगाई है, उसमें मैंने सिर्फ बेल्ट को लगा लिया है। अब इसमें हमें रनर को वापस लगा लेना है। रनर को डालने के लिए हमें इस तरह से नीचे से आप कप जो जिप का कपड़े वाला भाग है उसे पकड़ेंगे और इसे खींचेंगे तो ये आसानी से लग जाता है। दूसरी साइड से भी दूसरा रनर को डाल लेंगे। अब इसे उल्टा करेंगे। दोनों साइड पर हमें सिलाई लगा लेनी, दोनों किनारों पर सिलाई लगा लेंगे। अब इसे इस तरह से मिलाते हुए यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेनी है। चारों कोनों की इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद आप कपड़े की पाइपिंग भी इसके ऊपर लगा सकते हैं, जिससे खुली हुई सिलाई ढक जाएगी। अभी देखिए bag बन गया है। bag को हम खोल कर देखते हैं कि bag कैसा बना है। इस bag को आप कपड़े स्टोर करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं या फिर travel bag के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें काफ़ी सारा सामान आप रख सकते हैं। वो काफ़ी बड़े साइज़ का ये bag है। इसको बनाने में लगभग डेढ़ मीटर कपड़ा लगा है, वन पॉइंट फाइव मीटर कपड़ा लगा है। और इस bag की ऊंचाई बारह इंच है और इसकी लंबाई अठारह इंच है। इसका बॉटम भी बारह इंच, दस इंच का इसका बॉटम है और साइड भी इसकी दस दस इंच की है। तो देखिए हमारा सुंदर सा bag बनकर तैयार है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।